pregnancy के दौरान पेशेंट जब मेरे पास ultrasound करवाने आती हैं तो ना सिर्फ वो अपने होने वाले बच्चे के वज़न के बारे में फ़िक्रमंद होती हैं, बल्कि इस बारे में भी बहुत क्यूरियस होती हैं कि आया कि उनका वज़न pregnancy में ठीक से बढ़ रहा है कि नहीं। कुछ मॉम्स वज़न कम बढ़ने पे परेशान होती हैं और कुछ लड़कियां ज़्यादा वज़न बढ़ जाने पर फ़िक्रमंद नज़र आती हैं। कुछ गर्ल्स अपने फ़िगर आउट होने पर फ़िक्रमंद होती हैं और कुछ अपनी टमी छोटी होने की शिकायत करती नज़र आती हैं। तो आज हम ये बात करेंगे कि एक pregnancy के दौरान माँ का वज़न कितना बढ़ना चाहिए और कब बढ़ना चाहिए। वीडियो को सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले ये बात नोट डाउन कर लीजिए कि pregnancy में सबसे ज़्यादा वज़न आखिर के तीन महीनों में बढ़ता है, यानी थर्टी वीक्स के बाद। Pregnancy के शुरू के तीन महीनों में अमूमन इतना वज़न नहीं बढ़ता, तो इसलिए इस बात को लेके शुरू pregnancy से ही अपने आप को परेशान ना करें। अगर आपकी सिंगल pregnancy है और आपका pregnancy से पहले वज़न normal था, यानी आपका BMI normal range में था, तो पूरी pregnancy के दौरान आपका वज़न सिर्फ 25 से 35 पाउंड बढ़ना चाहिए, यानी ये तकरीबन बनता है 11.5 से 16 किलोग्राम के दरमियान। इससे ज़्यादा वज़न बढ़ाने की आपको ज़रूरत नहीं है और अगर इससे कम वज़न बढ़ेगा तो फिर आपका बेबी भी कम वज़न का होगा और कमज़ोर होगा। एक normal pregnancy के दौरान ये वज़न शुरू के तीन महीनों में सिर्फ दो से चार पाउंड यानी वन टू टू के जी बढ़ता है और फिर हर हफ्ते में एक पाउंड यानी तकरीबन आधा किलो के हिसाब से आखिर pregnancy तक बढ़ता रहता है। माँ का वज़न बढ़ने का ताल्लुक माँ के प्री pregnancy वेट यानी pregnancy से पहले वाले वज़न पर होता है। वो ख़वातीन जो pregnant होने से पहले ओवर वेट होती हैं, यानी उनका BMI ज़्यादा होता है, तो उन्हें pregnancy के दौरान कम वज़न बढ़ाने की ज़रूरत होती है, तकरीबन 10 टू 25 पाउंड यानी 4 टू 11 Kg के दरमियान। अच्छा, वो ख़वातीन जो pregnancy से पहले अंडर वेट होती हैं, यानी उनका BMI normal range से कम होता है, उन्हें pregnancy के दौरान ज़्यादा वेट गेन की ज़रूरत होती है, तकरीबन 28 से 40 पाउंड के दरमियान या 13 से 18 Kg के दरमियान। अगर आपको Twin pregnancy है तो भी आपको ज़्यादा वज़न बढ़ाने की ज़रूरत होती है। पूरी pregnancy के दौरान आपका 37 से 54 पाउंड यानी 16.5 से 24.5 Kg के दरमियान वज़न बढ़ना चाहिए। अगर आप इस टॉपिक से रिलेटेड मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Keep watching ultrasound Dr Samra ke sath। अल्लाह हाफिज़।